ओम नमः शिवाय। दोस्तों, भगवान भोलेनाथ इतने भोले हैं कि वे मात्र एक लोटा जल से ही शीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं। दोस्तों, शिव महापुराण के अनुसार शिवलिंग पर अलग अलग चीज़ें चढ़ाने से अलग अलग फलों की प्राप्ति होती है। इसलिए शिवलिंग पर आप अपनी मनोकामना के अनुसार चीज़ें चढ़ाकर भोलेनाथ से अपनी मनोकामना शीघ्र पूरी करवा सकते हैं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में यही बताने जा रही हूँ कि शिवलिंग पर क्या चढ़ाने से क्या फल की प्राप्ति होती है, ताकि आप अपनी मनोकामना के अनुसार शिवलिंग पर उस चीज़ को अर्पित करके अपनी मनोकामना को शीघ्र पूरा कर सकें। दोस्तों, शिव जी को सबसे ज़्यादा जला अभिषेक पसंद है, इसलिए आप शिवलिंग पर एक लोटा जल अवश्य अर्पित करें। शिवलिंग पर जल चढ़ाने से सुख शांति बनी रहती है। दोस्तों, शिवलिंग पर दूध में चीनी मिलाकर चढ़ाने से बच्चों का मस्तिष्क तेज होता है। यदि आप शिवलिंग पर गन्ने का रस चढ़ाते हैं तो आपको अखंड लक्ष्मी की प्राप्ति होती है और सभी तरह के सांसारिक सुख मिलते हैं। इसके अलावा शिवलिंग पर गंगा जल चढ़ाने से मनुष्य को भौतिक सुखों के साथ साथ मोक्ष की भी प्राप्ति होती है। दोस्तों, शिवलिंग पर गाय के दूध से बना शुद्ध देसी घी चढ़ाने से शारीरिक दुर्बलता से मुक्ति मिलती है और शिवलिंग पर शहद अर्पित करने से टीबी या मधुमेह जैसी बीमारियों से राहत मिलती है। साथ ही शिवलिंग पर शहद चढ़ाने से रूप और सौंदर्य की भी प्राप्ति होती है और जो व्यक्ति कटु वचन बोलता है उसे भी शिवलिंग पर शहद चढ़ाना चाहिए। ऐसा करने से वाणी में मिठास बनी रहती है। इसके अलावा शिवलिंग पर आंकड़े का फूल चढ़ाने से सांसारिक बाधाओं से मुक्ति मिलती है और मोक्ष की प्राप्ति होती है। इसके अलावा शिवलिंग पर कच्चे चावल चढ़ाने से धन और संपत्ति की प्राप्ति होती है। और जब आप शिवलिंग पर जौ चढ़ाते हैं तो यदि आपकी कोई लंबे समय से परेशानी या समस्या चली आ रही है तो उससे छुटकारा मिलता है और घर में हमेशा सुखों में वृद्धि होती है। शिवलिंग पर गेहूं चढ़ाने से सुयोग्य पुत्र की प्राप्ति होती है या संतान से जुड़ी कोई समस्या है तो उसमें राहत मिलती है। दोस्तों, शिवलिंग पर तिल चढ़ाने से समस्त पापों का नाश होता है और अगर किसी रोग से पीड़ित हैं और लाख प्रयास करने के बाद भी बीमारी ठीक न हो रही हो तो आप जल में दूध के साथ थोड़ा सफ़ेद तिल मिलाकर शिवलिंग पर चढ़ाएं। इससे सभी बीमारियां दूर हो जाती हैं।
और लंबी आयु के लिए शिवलिंग पर सफ़ेद वस्त्र या जनेऊ अर्पित करें। दोस्तों, अगर आपके घर में बच्चे की किलकारी अभी तक नहीं गूंजी तो आप शुद्ध देसी घी शिवलिंग पर अर्पित करें, उससे अभिषेक करें। इससे जल्द ही आपको संतान की प्राप्ति होगी। दोस्तों, शिवलिंग पर पीले अरहर की दाल अर्पित करने से नौकरी में सफलता मिलती है। इसके अलावा शिवलिंग पर काले तिल चढ़ाने से पितृदोष शांत होता है और आपको पूर्वजों का आशीर्वाद भी मिलता है। इसके अलावा शिवलिंग पर काली मिर्ची चढ़ाने से रोगों का नाश हो जाता है। दोस्तों, यदि आपकी आय में वृद्धि नहीं हो रही है तो आप शिवलिंग पर इलायची अवश्य चढ़ाएं। इससे आपकी आय में बढ़ोतरी होगी और दरिद्रता दूर रहेगी। शिवलिंग पर लौंग चढ़ाने से समस्त परेशानियां दूर होती हैं और यदि घर में निगेटिविटी है तो वह भी समाप्त हो जाती है। दोस्तों, लक्ष्मी की प्राप्ति के लिए शिवलिंग पर कमल गट्टा अवश्य चढ़ाएं। इसके अलावा शिवलिंग पर हर श्रृंगार का फूल चढ़ाने से सुख और संपत्ति की प्राप्ति होती है। शिवलिंग पर बेले का फूल चढ़ाने से मनचाहा जीवन साथी मिलता है। दोस्तों, शिवलिंग पर समी के पत्ते चढ़ाने से सभी तरह के दुखों से मुक्ति मिलती है। और शिवलिंग पर यदि आप धतूरा चढ़ाते हैं तो संतान प्राप्ति व तेजस्वी पुत्र की प्राप्ति होती है। इसके अलावा दूध में केसर मिलाकर चढ़ाने से शीघ्र विवाह के योग बनते हैं। इसलिए जिन लोगों के विवाह में विलंब हो रहा है वह शिव जी को दूध में केसर मिलाकर उनका अभिषेक अवश्य करें। दोस्तों, शिवलिंग पर भस्म अर्पित करने से शारीरिक, मानसिक पाप दोष से मुक्ति मिलती है। इसके अलावा शिवलिंग पर गुड़ चढ़ाने से पति पत्नी के संबंध मधुर हो जाते हैं और शिवलिंग पर लाल मसूर की दाल चढ़ाने से मंगल दोष समाप्त होता है। यदि किसी के विवाह में बाधा आ रही है तो वह शिवलिंग पर चने की दाल अवश्य चढ़ाए। इसके अलावा शिवलिंग पर काली उड़द दाल चढ़ाने से राहु केतु शनि शांत रहते हैं। दोस्तों, शिवलिंग पर पंचामृत चढ़ाने से सभी कामनाओं की पूर्ति हो जाती है। इसके अलावा जल में दूर्वा डालकर अभिषेक करने से रोग दोष दूर रहते हैं और शिवलिंग पर दूध चढ़ाने से आरोग्य की प्राप्ति होती है। इसके अलावा शिवलिंग पर दही अर्पित करने से हमें जीवन में हर्ष और उल्लास की प्राप्ति होती है।
शिवलिंग पर शक्कर चढ़ाने से सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है और शिवलिंग पर इत्र चढ़ाने से धन्य धान्य की प्राप्ति होती है। शिवलिंग पर बेलपत्र चढ़ाने से संकट दूर रहते हैं। शिवलिंग पर भांग चढ़ाने से बुराई से मुक्ति मिलती है। दोस्तों, शिवलिंग पर हरा मूंग चढ़ाने से हर सुख और ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। इसके अलावा शिवलिंग पर दूर्वा अर्पित करने से सभी प्रकार के भय दूर होते हैं। और यदि आप शिवलिंग में चंदन चढ़ाते हैं तो समाज में आपको यश और कीर्ति मिलती है, मान सम्मान भी बढ़ता है। शिवलिंग पर केसर अर्पित करने से दाम्पत्य जीवन में खुशहाली बनी रहती है। शिवलिंग पर आंवला या आंवले का रस चढ़ाने से दीर्घ आयु की प्राप्ति होती है। इसके साथ ही शिवलिंग पर सरसों के तेल से अभिषेक करने से शत्रुओं का नाश होता है। तो दोस्तों, आप अपनी मनोकामना के अनुसार शिवलिंग पर वस्तु अवश्य चढ़ाएं, उस वस्तु से शिवलिंग का अभिषेक करें ताकि आपको मनोवांछित फल की प्राप्ति हो सके। दोस्तों, एक बात बता दूं, वैसे आप ये वस्तु शिवलिंग पर किसी भी दिन चढ़ा सकते हैं, लेकिन यदि आप mahashivratri के दिन या सावन के महीने में या प्रदोष व्रत वाले दिन या मासिक शिवरात्रि या सोमवार के दिन खास मौके पर इन चीज़ों से शिवलिंग का अभिषेक करते हैं तो भोलेनाथ आपकी मनोकामना शीघ्र अतिशीघ्र पूरी कर देंगे। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में ओम नमः शिवाय या हर हर महादेव अवश्य लिखें। और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें। और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।